देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी एक ऐसे लोकप्रिय नेता जिसको दिल्ली की जनता ने तीन बार चुना, प्रचंड बहुमत से चुना, नब्वे प्रतिशत से ज़्यादा सीटे दे के चुना, उस लोकप्रिय नेता अर्विंद केजरिवाल से इतने डरे हुए, इतने भैभीत हैं, कि उनका एक ही मकसद है, कुछ भी हो जाए, इस सरकार को चलने नहीं देना है, कुछ भी हो जाए, अर्विंद केजरिवाल को दिल्ली की दो करोर जनता के हितों में कम नहीं करने देना है, कुछ भी हो जाए, दिल्ली के बच्चों की पढ़ाई नहीं होनी चाहिए, मोहला क्लिनिक नहीं बनना चाहिए, बुदुर्गों की तीर्थ यात्रा नहीं होनी च चाहिए सिख्षा मुफ्त में नहीं मिलनी चाहिए इलाज में इलाज मुफ्त नहीं मिलना चाहिए घर घर रासन नहीं पहुचना चाहिए कुछ भी हो जाए इन सारे कामों को रोकना है क्योंकि दिल्ली की जनता ने ये अपराध कैसे कर दिया कि अपने बेटे को 90 प्रतिसत सी दे कर मुख्यमंत्री बना दिया इसको रोकना है और कैसे रोका जा रहा है आज साल की लंभी लड़ाई चलती है मानिये सर्वोच्य न्यायाले की सम्मिधान पीट का फैसला आता है पांच जजों का सर्वोच्च न्याया लेके पांच न्याया धीसों का फैसला आता है और वो फैसला सर्व सम्मती से आता है क्या कहा जाता उस फैसले में कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास अधिकारियों की ट्रांसफर और पोस्टिंग की जिम्म अब देही है यह फैसला आता है सुप्रीम कोड का और उसके बाद दो दिन भी नहीं वीशता भारती जंता पाटी की सरकार नरेंद्र मोधी जी की सरकार मानी सर्वोचि न्यायले के फैसले को सम्विधान पीठ के फैसले को एक अध्यादेश से बदल देती है एक और अध्यादेश से बदल देती है कहती नहीं मानते सुप्रीम कोड नहीं मानते सम्विधान पीठ नहीं मानते इस देश का सम्विधान नहीं मानते इस देश का और आर्डिनेंस लेके आते एक काला अध्यादेस एक तुगलकी अध्यादेस एक ऐसा अध्यादेस जो मानमी सर्वोच्च न्यायले के फैसले के खिलाफ है जो भारत के सम्विधान के खिलाफ है और यह सवाल सिर्फ अर्विंद केजरिवाल जी का नहीं है ये सवाल सिर्फ आम आद्मी पार्टी का नहीं है ये सवाल है भारत के महान लोकतंत्र का ये सवाल है दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र का ये सवाल है बाबा साथ डॉक्टर भीम राओं बेटकर के द्वारा लिखे गए सम्विधान का कि वो सम्मिधान बचेगा या नहीं बचेगा ये सवाल है देश की सर्वोच न्यायाले का कि उस न्यायाले की प्रतिस्था उसके अधिकार और उसके आदेश बचेगे या नहीं बचेगे ये तो आपातकाल की स्थिती है तिब नियायले का फैसला आप परड़ दे रहे हैं ये तो आपातकाल की स्थिति है कि जो आप चाह रहे कर रहे हैं ऐसी ताना साही ऐसी बद दिमागी आप कल्पना कीजिए जब इस सर्वोच नियायले का फैसला आया दिल्ली के मुख्य मंत्री ने कहा प्रधान मंत्री को एक पिता की भूमिका में होनी चाहिए प्रधान मंत्री को एक अभिवावक की एक पिता के भूमिका में होना चाहिए और सभी राज्य सरकारों को समान द्रिस्टी से देखते हुए उनके अधिकार देने चाहिए लेकिन यहां मैं यह कहना चाहूंगा कि अगर एक पिता अपने बच्चे की बरबादी पर तुला हो एक पिता अपने बच्चे के लोकतंत्र का गला घोटने पर तुला हो एक पिता अगर सम्विधान का गला घोटने पर तुला हो और एक पिता एक चुनी हुई सरकार को मारने पर जुड़ जाए तो देश की इस्तिती क्या होगी ये समझा जा सकता है तो इसलिए ये जो फैसला आया है ये सीधे तोर पर बताता है कि भारत के प्रधान मंत्री को ना इस देश के लोगदंत्र में यकीन है ना इस देश के संगी धाचे में यकीन है भारत के प्रधान मंत्री को ना इस देश के चुनी हुई सरकारों में और जनता की सुविधाय देने में यकीन है और ना ही भारत के सरवोच्चे न्यायाले और सम्विधान में यकीन है उनको सिर्फ ताना साही करनी है उनको सिर्फ डंडे से सरकार चलानी है और आज ये जो फैसला है ओर्डिनेंस का मैं समस्ता हूं सर्वोच न्याले में तो जाएगा ही और वहाँ पर मानी सर्वोच न्याले इस तारा साही पूर्ण फैसले का संग्यान लेगा लेकिन कितनी मज़ेदार बात है मुख्य मंत्री के उपर है दिल्ली का गैर चुना हुआ एल जी दो करोन जन्ता के द्वारा चुनी हुई सरकार के उपर है तो फिर यहाँ चुनाव कराने का विधान सवा के गठन का सर्वोच न्याले ने जिन बातों का स्पस रूप से लिखा उन बातों का क्या मतलब रह गया कोई भी परिवर्तन कोई भी अध्यादेश संविधान के दाइरे में होगा संविधान से बाहर जाकर नहीं हो सकता और इस देश का संविधान संगी ढाचे की बात करता है इस देश का संविधान चुनी हुई सरकारों को अधिकार देने की बात करता है तो आप भारत के सम्विधान से बाहर जाके कोई अध्याद इसके से ला सकते हैं भारत के सम्विधान से बाहर जाके कैसे कोई कानून लेके आ सकते हैं तो इसलिए इस बात को पूरा देश देख रहा है कि आज एक ऐसा नेता जो दिल्ली में दिन रात लोगों की सेवा करना चाहता है एक ऐसा नेता जो आपके जिंदगी में आपके बच्चों की जिंदगी में बदलाव लाना चाहता है भुज़ुर्गों की सेवा करना चाहता है आप सोची एक सम्वेदन स्शीलता का उधारन की एक मुख्य मंत्री ने एक वीडियो देखा जिसमें महिलाओं के लिए बस नहीं रोकी जा रही थी उस कंड़क्टर के खिलाफ दो मिनट के अंदर कारवाई करते हैं यही नहीं चाहते मोदी जी चाहते हैं नहीं वो महिला है तो परिशान रहनी ही चाहिए क्योंकि उन्होंने केजरिवाल को चुना है यह बुदूर्ग तो पैसा परिशान रहने ही चाहिए इनको कैसे तीर थियात्रा मिल रही है इनको कैसे बुढ़ापे की पिंसन मिल रही है कैसे विद्वा पिंसन मिल रही है इनको तो परिशान र रहते हैं यह संभव है कैसे उन बच्चों के माबाप ने केजरिवाल जी को चुन लिया कि कैसे गरीब के घर में रोसनी आ रही है तीन सो यूनिट बिजली फ्री मिल रही है यह अगर ऐसी धारना भारत के प्रधान मंत्री की होगी ऐसी धारना भारती जनता पार्टी की होगी तो मैं इस देश के लोगों से कहना चाहता हूं आप भी जड़ा सोचिए इन लोगों के बारे में जड़ा ध्यान दीजिए कैसे लोग बैठ गये हैं कैसी घ्रणित और नफ सिकता के लोग इस देश की सत्ता को चला रहे हैं जड़ा गंभीरता से आप लोग एक मिनिट लगा के सोचिए क्या ऐसे लोगों के हाथ में देश सुरक्चित हैं जो आपके बच्चों का भविस्य बरबाद करने पर तुले हैं जो आपके महला क्लीनिक और घर-घर के रासन की योजना रोकने पर तुले हुए हैं जो दिल्ली के दो करून लोगों का काम रोकने पर तुले हुए हैं जो भारत के सम्विधान को पलटने पर तुले हुए हैं जो भारत के सर्वोच न्यायले की प्रतिस्था को खतम करने पर तुले हुए हैं इस सवाल सिर्फ राउम बेट करके द्वारा लिखे जाए सम्विधान का है और मैं समझता हूँ कि जब ये मामला फिर से सर्वोचिन्याले के सामने जाएगा तो निश्चित रूप से मानी सर्वोचिन्याले इन बातों का संग्यान लेगा मुझे इतनी बात कहनी थी आपका कोई प्रस लेगा उस पे सरकार फैसला लेगी और मुख्यमंत्री जी फैसला लेंगे कि उसमें क्या उनको करना है लेकिन मैं सिर्फ इतना कह रहा हूँ कि ये जो फैसला आया है ये सर्वोचिन्याले के सम्विधान पीठ और सर्वोचिन्याले के पांच जज़ों के फैसले को पलटने का अध करा संग्यान सर्वोचिनयाले नेगा देखे सड़क से लेके संसद तक इसका विरोध करेंगे और मुझे लगता है कि संसद तक ये पहुंचे गए नहीं उसके पहले ही सर्वोचिनयायले इस फैसले को संग्यान में लेते हुए इस अध्यादेश को संग्यान में लेते हुए अपना निर्णे देगा लेकिन जब संसद में आएगा तो उस वक्त क्या होगा यह आप देखेगा मैं समझता हूँ कि संपूर्ण विपक्ष भारती रंजनता पार्टी को छोड़कर इस मामले में दिल्ली सरकार के साथ और केजरिवाल जी के साथ और दिल्ली की जनता के साथ खड़ा होगा ऐसा मैं मानता हूँ और ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ जब यह पैसा आया था सुप्रियंगोर का रवी से लिजनती के निजनता के कि तो लिकार कानू लाया रख रहता है। जो लोग और्डिनेंस लाके अधिकारियों की दागदार अधिकारियों की सेवा बढ़ाते हैं जो लोग रिटायर्मेंट के बाद भी कमिस्नर और E.D. डिरेक्टर और C.B.I. के डिरेक्टर के पोस्ट पर अपने चहेते अपने उंगली के इसारे पर नाचने वाले लोगों को आपॉइंट करते हैं जो लोग अपने खिलाफ एक शब्द बोलने वाले अधिकारी को न सिर्फ हटाते हैं सस्पिंड करते हैं टर्मिनेट करते हैं बलकि उठा के उसको जेल में बंद करके सडाते हैं वो हमसे सवाल पूछ रहे हैं अरे हमने तो जो सर्वोच्य न्यायाले ने अधिकार दिया उसका पालन हम कर रहे थे और सर्वोची नयाले ने कहा कि देश संगिय धाचे से चलेगा, लोकतंतर से चलेगा, चुनिवी सरकार से चलेगा, सम्विधान के दारे से चलेगा तो जब हमको ट्रांसपर पोस्टिंग का अधिकार सर्वोची नयाले की पाँच जजों की सम्विधान पीट ने दिया तो उस पे हम अगर कोई ट्रांसपर पोस्टिंग कर रहे हैं एक दो ट्रांसपर पोस्टिंग उस पे खड़े होके चिल आ रहे हैं पत्ब ताना साही की पराखास्ता है और क्या कहेंगे इसको देखे दोजार सोला में जब क्रांती मानी गई थी उस वक्त भी केजरीवाल जी ने कहा था कि ये दुनिया का सबसे बड़ा भरस्टाचार है तब भादपाईयों ने क्या कहा हमारे देश के चौथी पास राजा ने कहा कि 2000 की नोट आने से भरस्टाचार खतम हो जाएगा मित्रों अब वही चौथी पास राजा कह रहा है 2000 की नोट खतम करने से भरस्टाचार खतम हो जाएगा मित्रों ऐसे अनपढ़ हादमी को अगर देश का प्रदार मंत्री बनाओगे तो दिन रात कोई भी आके कुछ भी समझा के फैसला लेके चला जाएगा यह क्या मजाग बना रखा है आपने जब आप 2000 का नोट लाते तो कहते हैं भरस्टाचार खतम हो जाएगा काला धन खतम हो जाएगा आतंक वाद खतम हो जाएगा कितने बड़े-बड़े दावे किये गए थे कुछ लोग तो यह बता रहे थे कि 200 फिट नीचे अगर नोट गड़ी रहेगी तब भी चिप से पता चल जाएगा ऐसा करिश्मस अब बता रहे थे अब करें 2000 की नोट बंद होने से ब्रस्टाचार खतम हो जाएगा इस देश की जनता को मूर्ग समद रखा है क्या भाई इंटाइर पॉलिटिकल साइंस की तुमारी डिगरी हो सकती है उस डिगरी का पता ना चले ये भी हो सकता है लेकिन देश का बेड़ा गर्क मत करो देश को ऐसी मुसीबत में मत डालो अब होगा क्या मोदी जी कह रहा है मित्रों जितना घर में 2000 का नोट रखे हो साब हमारे बैंक में जमा कर दीजिए हमारा मित्र जो है अडानी वो लाखों करोन के घाते में चल रहा है उसको बैंक से उठा के करजा देना है यही है और क्य मित्रों जितना 2000 का नोट रखे हो किसान भाईयों माताओं बेहनों बुजर्गों नवजवान साथियों साथ 2000 का नोट बैंक खाली कर दिया है अडानी ने वहाँ पर जमा कर दीजिए हम उठा के फिर 2000 का नोट उसको करजा में देना यही है और क्या मतलब इसका अडानी ने हिंदुस्तान का लाखों करोंड रुपए बैंकों का चार्ट लिया है खा लिया है खतम कर दिया है धाई लाख करोंड रुपए LIC में निवेसकों का डूबा है धाई लाख करोंड रुपए जीरो लगाते लगाते ठक जाएंगया 11 लाख करोंड रुपए भारत के प्रधान मंत्री ने चंद्र पूंजी पतियों का माफ किया है सारे तीन लाख करोन रुपए हेयर कट के नाम पे चंद पूजी पतियों का माफ किया है और अब कहरें जितना घर में दो दो हजार का नोट है सब बैंक में जमा करो उठा के अडानी को देना है क्योंकि हमारा दोस्त घाटे में कैसे रह सकता है हमारे रहते हुए मकसद है और क्या है तो ऐसा अनपढ़ मूर्ख गैर पढ़ा लिखा आदमी अगर देश का प्रधानमंत्री होगा कब क्या करेगा आपको पता नहीं चलेगा एक बंदर के अस्तूरे की कहानी मैंने बच्पन में सुनी थी और कि वह पहले राइट में सुनी मारता है फिर लिफ्ट में सुनी मारता है फिर सीधें सुनी मार लेता है तो बंदर के हाथ में सीधें मार लिया उन्हों